Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम सिंगल कलर का एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए, इसके लिए हमने यहाँ पर ब्लू कलर की वूल ले ली है और फंदे हमें डालने हैं फोर के मल्टीपल में प्लस टू। तो फोर के मल्टीपल में प्लस टू करके यहाँ पर हमने अपनी सिलाई पर अट्ठारह फंदे डाले हुए हैं। चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन है, जिसकी पहली सिलाई हम बनाएँगे राइट साइड से। तो चलिए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। देखिए, पहला फंदा ये हमारा एजेस का स्टिच है। आप चाहें तो इसे बुने, आप चाहें तो इसे बिना बुना भी उतार सकते हैं। हम इसको सीधा बुन रहे हैं। तो ये देखिए, हमने इसको सीधा बुन लिया। इसके बाद देखिए, यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। हमें क्या करना है, पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे। चार सिलाइयों का रिपीट पैटर्न, चार फंदों का ये रिपीट पैटर्न रहेगा, जिसमें हमने देखिए एक फंदा सीधा बुना, धागा आगे लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से देखिए तीन फंदे हमने बुने। अब देखिए हमें क्या करना है, धागा आगे लाएँगे। धागा आगे लाकर जो तीन फंदे हमने बुने हैं इनको हम लेफ्ट सिलाई पर उतारेंगे। देखिए एक, दो और तीन, तीनों को उतारा। अब धागा पीछे करेंगे और जिन तीन फंदों को हमने लेफ्ट सिलाई पर उतारा है उनको वापस से हम राइट सिलाई पर ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब फिर से धागा आगे लाएँगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो प्रोसेस हमने किया उससे यहाँ पर देखिए तीन फंदों के ऊपर से ये इस तरह से देखिए धागा बन गया है। आपको ये धागा दिखाई दे रहा है, इस तरह से ये बन गया है। तो जब भी आप इस प्रोसेस को करें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो धागा है ये बहुत ज़्यादा लूज ना हो, इसको हमें टाइट ही रखना है। अब देखिए फिर से चार फंदों का प्रोसेस करेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब देखिए इनके तीनों के ऊपर से हमें धागा घुमाना है। उसके लिए क्या करेंगे, पहले धागा आगे लाएँगे, इन्हें लेफ्ट सिलाई पर उतारेंगे तीनों फंदों को। ये देखिए तीनों फंदे हमने लेफ्ट सिलाई पर उतार लिए, धागा पीछे करेंगे और फिर से इन्हें राइट सिलाई पर उतार लेंगे। ये देखिए तीनों को हमने राइट पर उतार लिया फिर से। ये देखिए ये जो धागा है इसको हमें लूज नहीं छोड़ना है, ये धागा हमारा है, इसको थोड़ा सा टाइट करके हम दोबारा आगे ले आएँगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। तो इस तरह से ये हमें चार फंदे बार बार रिपीट करते जाने हैं। तो चलिए इस पूरी सिलाई को बनाकर कंप्लीट करते हैं।
देखिए इस तरह से हमने ये धागा घुमा लिया, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर से एक बार और रिपीट हम करेंगे इस बार। ये एक सीधा, एक उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, और अब धागा आगे लाकर तीनों फंदों के ऊपर से इस धागे को घुमाएंगे। देखिए इस तरह से धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए हमारे सिलाई पर लास्ट फंदा बचा हुआ है, इसको हम धागा पीछे करके सीधा बुन लेंगे। तो ये पहली सिलाई देखिए हमारी यहाँ पर इस तरह से कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड में आते हैं। रॉन्ग साइड की इस सिलाई में जैसा फंदा हमें दिखाई देगा वैसा हमें बनाना है। तो ये पहला फंदा है, इसको तो हम उल्टा ही बनाएंगे। ये हमारा एजेस का स्टिच है, ये देखिए इसको हमने उल्टा बनाया। अब देखिए ये फंदा पिछली साइड से हमने उल्टा बुना था, तो इस साइड से हम इसको सीधा बुनेंगे। तो ये हमने इस साइड से सीधा बुना। अब देखिए ये तीन फंदे, इसमें से पहला फंदा उल्टा बुनेंगे। ये पहला फंदा हमने उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा। तो इस तरह से देखिए ये चार फंदे हैं, इस तरह बार बार हम इनको, इनको रिपीट करते जाएंगे। ये एक सीधा। अब इन तीन फंदों में से पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे। देखिए इस तरह से जैसा फंदा हमें दिखाई देगा नीचे से उस तरह से हम बनाते जाएंगे इस पूरी सिलाई को। देखिए लास्ट फंदा, इसे उल्टा बुनेंगे। अब ये यहाँ पर हमारी दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब राइट साइड में आ गए हैं फिर से हम। तो इस बार देखिए हमें क्या करना है, जो हमारे दो डिज़ाइन हमने नीचे बनाए हैं, ये देखिए दो डिज़ाइन हमने नीचे बनाए हैं, इनके बीच में अब हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे। तो ये देखिए बीच वाला जो हमारा फंदा था, जो उल्टा फंदा हमारा बीच वाला था, फंदे को हमें इस बार बीच में लेना है। तो साइड के दोनों फंदे हम लेंगे, ये सीधा फंदा और ये सीधा फंदा, और इसके बीच में ये रहेगा उल्टा फंदा। तो यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए इससे पहले हमारे पास कितने फंदे हैं, तीन फंदे हैं। तो इनको हम बनाते हैं। पहला फंदा एजिस का स्टिच, इसको हम सीधा बनाएंगे। दूसरा फंदा भी सीधा बनाएंगे।
और तीसरा फंदा उल्टा बनाएँगे। जैसा फंदा हमें दिखाई देगा पूरे डिज़ाइन में हमें दोनों साइड से वैसे ही बनाना है। तो देखिए पहला फंदा एजिस का स्टिच था, उसको हमने सीधा बनाया, दूसरा फंदा भी सीधा बनाया और तीसरा फंदा हमने उल्टा बनाया। अब धागा पीछे करेंगे, यहाँ से हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे दोबारा से। एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब इन तीन फंदों के ऊपर से हमें धागा घुमाना है, तो धागा आगे लाएंगे, तीनों को लेफ्ट सिलाई पर उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे और फिर से तीनों को राइट सिलाई पर ले लेंगे। धागा आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। सीधे फंदे से शुरू करके सीधे फंदे तक हमें तीन फंदे बुनने हैं और फिर हमें धागा घुमाकर एक फंदा उल्टा बुनना है। इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन चार फंदों का चलेगा। देखिए तीन फंदे बुने, अब इनके ऊपर से धागा घुमाएंगे हम। धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए हमारे सिलाई पर तीन फंदे बचे हुए हैं। जैसे हमारा फंदा दिख रहा है ऐसे बनाकर इनको कंप्लीट करते हैं। तो ये एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट फंदा एजिस का स्टिच, इसको हम सीधा बना लेंगे। तो इस तरह से ये देखिए हमारी तीसरी सिलाई यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड में आते हैं, पहले की तरह ही रॉन्ग साइड में हम जैसा फंदा दिखेगा उस तरह से बनाएंगे। तो ये हमने उल्टा फंदा बनाया। अब देखिए ये सीधा फंदा दिखाई दे रहा है, इसको धागा पीछे करेंगे, सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। इस तरह से ये एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा कहते हैं हमारा डिजाइन ये रॉन्ग साइड से चलेगा।
देखिए, इस तरह से ये हमारी रॉन्ग साइड भी कंप्लीट हो गई है। चार सिलाइयों का देखिए हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। डिज़ाइन हमारा दिखने लगा है। अब ये देखिए, इसको हम आगे बढ़ाते जाएँगे तो ये इस तरह से हमारा डिज़ाइन देखिए दिखाई देना शुरू हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। आप देखिए कितना आसान है बनाने में और कितना सुंदर ये लुक बन के आया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.